अस्सलामुअलैकुम and welcome in my channel. आज की इस वीडियो में हम कुछ Conditional jump पढ़ेंगे। लास्ट वीडियो में भी मैंने आपको कुछ Conditional jump के बारे में बताया था, जिनमें हमने पढ़े थे। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ jump carry, jump not carry, jump zero, jump not zero. ये हमारे कुछ कंडीशंस पे डिपेंड करते थे कि जब हमारा कैरी फ्लैग सेट होता है तो जंप कैरी जो हमारी कंडीशन है वो एग्जीक्यूट होगी, जब सेट नहीं होता तो जंप not carry, और जब हमारा जीरो फ्लैग सेट होता है तो जंप जीरो, और जंप जीरो फ्लैग सेट नहीं होता तो जंप not zero. तो ये स्टेटमेंट्स थी जो important थी। लेकिन ये जो दो चीज़ें आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ, जिसको हम Jump equal और Jump not equal कहते हैं, ये बहुत ज़्यादा important है। JE and JNE ये दोनों ही बहुत ज़्यादा important है। assembly language में इनका काफ़ी सारा इस्तेमाल होता है, क्योंकि इनके तहत हम क्या करते हैं, दो ऑपरेंड्स को कंपेयर करते हैं। अगर हम दो ऑपरेंड्स को कंपेयर करें और दो ऑपरेंड्स की वैल्यू इक्वल हो, क्या दो ऑपरेंड्स की वैल्यू इक्वल हो, टू ऑपरेंड्स are equal, जब दो ऑपरेंड्स की वैल्यू इक्वल हो तो हमारी जंप ई स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होती है, और जब दो ऑपरेंड्स की वैल्यू इक्वल ना हो, राइट, फिर हमारी जंप not जो कंडीशन है वो एग्जीक्यूट होती है। Two operands are not equal. जब दो ऑपरेंड्स इक्वल ना हो तो JNE जो हमारी conditional jump है वो एग्जीक्यूट होगी, और जब इक्वल हो तो Jump equal statement execute होगी। इसका जो मेन मकसद वो ये है कि हम दो ऑपरेंड्स को आपस में कंपेयर करेंगे। अगर दो ऑपरेंड्स की वैल्यू इक्वल है तो Jump equal जो हमारी स्टेटमेंट है वो एग्जीक्यूट होगी, और जब हम दो ऑपरेंड्स को कंपेयर करेंगे और दोनों की ही वैल्यू सेम नहीं है, राइट, तो क्या होगा, तो Jump not equal जो हमारी स्टेटमेंट है, कंडीशन है, वो एग्जीक्यूट होगी। तो आइए इसका एक प्रोग्राम बना के मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पे ना कुछ वेरिएबल ले लेता हूँ ताकि मैं आपको अच्छे नमूने से समझा सकूँ। मैं एक वेरिएबल 1 ले लेता हूँ जिसके अंदर मैं स्टोर करवा देता हूँ बोथ ऑपरेंड्स are equal. Okay, उसके बाद मैं इसको स्टॉप करने के लिए स्ट्रिंग को डॉलर साइन का इस्तेमाल कर देता हूँ, और मैं एक और वेरिएबल ले लेता हूँ, वेरिएबल 2 कर लेते हैं हम इसको, और इसके अंदर मैं दे देता हूँ both operands are not equal. Okay, मैं अब इसकी कोडिंग करता हूँ। कोडिंग को थोड़ा ऊपर ले जाऊँ मैं ताकि आपको सही से दिखाई दे। What happened? Okay, मैं इसको यहाँ से मिटा देता हूँ। कोडिंग डॉट कोड में हम अपनी इंस्ट्रक्शंस लिखते हैं। मैं इंस्ट्रक्शन पहले ना वेरिएबल 1 को प्रिंट करवा लेता हूँ। लोड इफेक्टिव एड्रेस dx में हमारा वेरिएबल 1। ओके, then मैं सर्विस रूटीन को कॉल करवाता हूँ जो स्ट्रिंग को प्रिंट करवाने के लिए होती है, और इंटरप्ट को कॉल करवाता हूँ इंटरप्ट 21 है। ओके, मैं अब वेरिएबल 2 में जो वैल्यू है उसको प्रिंट करवाने के लिए कुछ इंस्ट्रक्शंस को यहाँ पे लिखता हूँ। इसको ही कॉपी करके मैं लिख देता हूँ और यहाँ पे मैं दे देता हूँ वेरिएबल 2, वेरिएबल 2। ओके, अब यहाँ पे मैं कुछ और डिफाइन करता हूँ। मैं मूव करता हूँ AL register के अंदर 12H और मैं मूव करता हूँ BL register के अंदर भी 12H। अब मैं कंपेयर करता हूँ AL और BL को, राइट। AL और BL को क्या करता हूँ, कंपेयर करता हूँ। ओके, मैं यहाँ पे दे देता हूँ वेरिएबल 2 और यहाँ पे कर देता हूँ वेरिएबल 1, वेरिएबल 1, ओके, वेरिएबल 2। ओके, अब दोनों की जब कंपेयर होंगे दोनों, तो मैं यहाँ पे एक कंडीशन देता हूँ जिसको कहते हैं Jump equal. अगर ये दोनों इक्वल हैं तो क्या हो कि इनका जो कंट्रोल है वो कहाँ पे चला जाए, इन स्टेटमेंट्स पे। ये स्टेटमेंट क्या करेंगी, ये प्रिंट करवाएंगी कि बोथ ऑपरेंड्स are equal. अगर ये दोनों इक्वल होंगे तो इसका कंट्रोल इन स्टेटमेंट्स पे आना चाहिए। तो यहाँ पे मैं डिफाइन कर देता हूँ Jump equal पे एक लेबल लगाता हूँ, लेबल में लगा लेता हूँ एच, और एच को मैं डिफाइन कर देता हूँ इस जगह पे। ओके, एच डिफाइन हो गया हमारा। तो according to in register, AL register के अंदर 12 पड़ा है और BL register के अंदर भी 12 पड़ा है। जब दोनों को कंपेयर करेंगे हम तो क्या होगा कि दोनों की वैल्यू क्या है, सेम है। मतलब कि रिजल्ट हमारा क्या आना चाहिए कि JE जो हमारी स्टेटमेंट है वो एग्जीक्यूट होनी चाहिए, यानी ये वाला कोड हमारा रन होना चाहिए और हमें स्क्रीन पे प्रिंट हो कि बोथ ऑपरेंड्स are equal. तो आइए इसको रन करके देखते हैं कि ऐसा होता है या नहीं होता। So let's check.
ओके, मैं डायरेक्ट रन करवाता हूँ। Both operands are equal. Okay, दोनों ऑपरेंड्स इक्वल हैं, तो हमारा रिजल्ट बिल्कुल सही प्रिंट हो रहा है कि जब दो ऑपरेंड्स इक्वल होंगे तो हमारी Jump equal statement execute होगी ही होगी। ओके, सो मैं अब इनकी वैल्यू करता हूँ चेंज, मैंने वैल्यू कर दी चेंज, और यहाँ पे मैं एक और चीज़ लगा देता हूँ क्योंकि जब मैं इनकी वैल्यू चेंज करूँगा तो क्या होगा, दोनों इक्वल नहीं है तो क्या होगा, कंट्रोल इस जगह पे आएगा, राइट। जब इस जगह पे कंट्रोल आएगा तो इसके बाद उसने ज़ाहिरी बात है कि उसने नीचे वाली स्टेटमेंट को भी एग्जीक्यूट करना है, तो इसलिए यहाँ से जंप करने के लिए फिर मैं यहाँ पे एक और जंप लगा देता हूँ, जंप कंडीशन लगा देता हूँ कि जंप एग्जिट, और इसको मैं डिफाइन कर देता हूँ इसके बाहर ताकि इन स्टेटमेंट से जंप कर जाए, एग्जिट। ओके, अब चेक करते हैं, अब दोनों की वैल्यू इक्वल नहीं है तो हमारी ये वाली जो स्टेटमेंट है वो एग्जीक्यूट नहीं होनी चाहिए, ये वाली स्टेटमेंट हमारी एग्जीक्यूट होनी चाहिए। सो हम इसको चेक करते हैं, both operands are not equal. So ये दोनों चीज़ें बहुत ही अच्छे नमूने से वर्क कर रही हैं और मुझे उम्मीद है कि आपको ये अच्छे नमूने से समझ में आया होगा। आप यहाँ पे Jump not equal का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, Jump not equal कि अगर दोनों इक्वल नहीं है तो क्या हो कि हमारी ये वाली स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होनी चाहिए, क्योंकि इक्वल तो दोनों नहीं है, तो इक्वल नहीं है। और ये प्रिंट कौन सी स्ट्रिंग करवाएंगे कि बोथ ऑपरेंड्स are equal, क्योंकि हमने इसके अंदर दी ही ये चीज़ हुई है। मैं यहाँ पे वेरिएबल 2 कर देता हूँ, मैं वेरिएबल 2 करूँगा तो क्या होगा कि मैसेज आएगा कि both operands are not equal, क्योंकि ये जो Jump not equal है इसका कंट्रोल डायरेक्ट यहाँ पे आएगा और इसके अंदर अब कौन सी स्ट्रिंग है वेरिएबल 2 वाली जिसमें लिखा हुआ है both operands are not equal. तो मैं एग्जीक्यूट करता हूँ, देखें both operands are not equal. So it is working very well. ये बहुत ही ज़्यादा important है, मैं आपको दोबारा कहता हूँ कि इसकी बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं एक छोटा सा प्रोग्राम बनाऊंगा जो क्या करेगा, करैक्टर्स को काउंट करेगा, जिसमें मैं Jump equal स्टेटमेंट का इस्तेमाल करूंगा और बताऊंगा कि ये किस हिसाब से इस्तेमाल होती है। तो इस पे बहुत ज़्यादा आप प्रैक्टिस कीजिएगा ताकि आपको ये समझ में आ जाए, क्योंकि प्रैक्टिस एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है एक प्रोग्रामर के लिए। आपको जितना मर्जी कॉन्सेप्ट हो जाए, लेकिन अगर आप प्रैक्टिस नहीं करते तो आपके जो कॉन्सेप्ट है वो वीक होते जाएंगे। सो प्रैक्टिस बहुत important है। So thank you for watching this video and take care. Allah Hafiz.